नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NewsroomPost में। मैं आपके साथ कुणाल। देश भर में लगातार 3 दिनों से चल रहे ट्रक और बस ड्राइवरों की हड़ताल का अच्छा खासा असर देखने को मिला था। Delhi, UP, Bihar, Gujarat और Punjab समेत तमाम उत्तर भारत के राज्यों में ट्रक और बसों के पहिए थम गए थे। public transport system पूरी तरह से ठप हो गया था। लेकिन अब राहत की बात यह है कि ट्रक और बस ड्राइवरों की हड़ताल फिलहाल अब खत्म हो गई है। अगर ये हड़ताल नहीं रोकी जाती तो आम जनता की जेब पर भी इसका असर देखने को मिल सकता था। ट्रक ड्राइवर की हड़ताल की वजह से सब्जियां महंगी होने लग गई थी, दूध, दवाइयां और रसोई गैस की कमी हो सकती थी। उधर पेट्रोल पंपों पर पहले ही से ही लंबी लंबी कतारें लगने लगी थी। कुछ शहरों के पेट्रोल पंप पर तो तेल खत्म भी हो गया था। खैर, अब आपको बता देते हैं कि केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला और अखिल भारतीय मोटर परिवहन कांग्रेस के सदस्य के बीच लंबी बातचीत के बाद मंगलवार देर रात सरकार ने आश्वासन दिया, जिसके बाद अखिल भारतीय मोटर परिवहन कांग्रेस ने हड़ताल खत्म करने की जानकारी दी। सरकार की तरफ से इससे पहले गृह सचिव अजय भल्ला ने बयान जारी कर हड़ताल को खत्म करने की अपील भी की थी। अखिल भारतीय मोटर परिवहन कांग्रेस के अध्यक्ष अमृतलाल मदन ने ट्रक ड्राइवरों से हड़ताल को तुरंत खत्म करने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि आप हमारे ड्राइवर नहीं बल्कि सैनिक हैं। मदन ने कहा कि हम नहीं चाहते कि आप किसी भी असुविधा का सामना करें। अमृतलाल मदन ने यह भी बताया कि खुद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आश्वासन दिया है कि भारतीय न्याय संहिता को अभी लागू नहीं किया गया है और इसे लागू करने से पहले संगठन से धारा 106(2) पर चर्चा की जाएगी। दरअसल हाल ही में आईपीसी की जगह लेने वाला भारतीय न्याय संहिता संसद से पास हुआ है। इसमें हिट एंड रन संबंधी धारा 106(1) और 106(2) है। धारा 106(2) में यह प्रावधान है कि अगर किसी वाहन चालक से एक्सीडेंट हो जाता है और उसने व्यक्ति की मौत हो जाती है तो अगर ड्राइवर मौके से फरार हो गया तो उसे 10 साल की कैद और काफी जुर्माना देना होगा। अगर वो मौके से नहीं भागता है तो सजा सिर्फ 5 साल की होगी। हालांकि ये धारा टू व्हीलर से लेकर हर तरह की गाड़ी के ड्राइवर पर लागू होती है, लेकिन ट्रक ड्राइवरों ने इस धारा को अपने खिलाफ बताकर हड़ताल शुरू कर दी थी। पिछले 3 दिन से ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल जारी थी। इससे हजारों करोड़ रुपए का आर्थिक नुकसान हुआ और मंगलवार को तो देश के 2000 पेट्रोल पंप पर पेट्रोल और डीजल भी खत्म हो गया था। अब हड़ताल खत्म होने के बाद इनकी आपूर्ति भी सुचारू रूप से होने की उम्मीद है। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। और जानकारियों के लिए देखते रहिए NewsroomPost.